सभी दर्शकों को एक बार फिर मेरा नमस्कार। जैसा अक्सर मैं आपको बोलता हूं कि टाइप टू diabetes को डाइटरी प्रोटोकॉल से न सिर्फ कंट्रोल, उसका रेमिशन और इवन reversal भी किया जा सकता है। यहाँ कई लोग कंफ्यूज्ड हैं और कई लोग डॉक्टर्स, डाइटिशियन या फिर कॉरपोरेट्स जब diabetes का कंट्रोल, रेमिशन और reversal कराते हैं तो जैसे ही शुगर 6.5 के या 6.4 के नीचे आने लगती है उसको reversal डिनोट करते हैं, जबकि वो रेमिशन कहलाता है। reversal के लिए कायदे से 75 ग्राम ग्लूकोज पी करके आपको GTT टेस्ट पास करना जरूरी रहता है। और आज मैं जिनसे आपको मिलवा रहा हूं, इन्होंने रिकॉर्ड टाइम के अंदर अपना GTT टेस्ट पास किया है। आज मैं आपको जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट से मिस्टर Nishant Hussain से मिलवाने जा रहा हूं। निशांत जी नमस्कार।
सर नमस्कार।
आपका उम्र है 38 साल, जम्मू कश्मीर से जुड़ रहे हैं। इनको diabetes डायग्नोज हुई फरवरी 2024 में रिसेंटली, और रिकॉर्ड टाइम के इन्होंने अंदर इन्होंने अपनी diabetes का reversal कर पाया। इनका फास्टिंग blood sugar उस समय आया था करीब 150, खाना खाने के बाद का 200, HbA1c 6.6 था और वजन उस समय था इनका 83 केजी, 165 सेंटीमीटर के करीब इनका हाइट है। और इन्होंने जब GTT टेस्ट पास किया रिसेंटली, उस दिन इनकी blood sugar फास्टिंग में थी 79, ग्लूकोज 75 ग्राम पीने के एक घंटे के बाद में एक सौ बावन और दो घंटे के बाद में मात्र 87। मतलब इन्होंने अपना GTT सफलता से पास किया। HbA1c अब इनका 5.3 है और वजन करीब 72 किलो है। हालांकि वजन उनको और एक 5-7 किलो घटाना है अगर वो चाहते हैं कि दोबारा कभी भी diabetes नहीं आए लौट के। हालांकि जब एक बार इंसान अपनी diabetes का reversal कर लेता है तो कभी भी नहीं चाहता, क्योंकि मेरे किसी भी पेशेंट के साथ में ऐसा नहीं हुआ कि वो एक बार GTT टेस्ट पास करने के बाद में दोबारा डायबिटिक हुआ हो। तो आइए चर्चा करते हैं। नमस्कार जी,
सर नमस्ते।
आपका क्या एक्सपीरियंस रहा diabetes होने से लेकर के reversal तक का, प्लीज शेयर करें, लोगों को मोटिवेशन मिलेगा।
आ, सर एक्चुअली मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि मैं Fatty Liver से थोड़ा प्रॉब्लम था मेरे को काफ़ी सालों से, आठ दस साल से शायद मुझे चल रहा था। तो मैं रेगुलरली टेस्ट वगैरह कराता रहता था और शुगर भी बीच बीच में करता रहता था टेस्ट, बट कभी अ, ऐसा बट दिमाग में ये चीज़ था कि शायद मेरे को प्रॉब्लम हो सकता है आगे जाके।
हम्म,
और फिर सडनली फरवरी 2024 में एक हमारा कंपनी की तरफ से हमारा आता है health checkup, yearly health checkup है। तो मैं जब वो करवाने गया, जब रिपोर्ट्स आई तो मैं जब देखा तो डॉक्टर ने बोला कि आपको तो आप डायबिटिक हैं।
हम्म,
तो बड़ा शॉकिंग न्यूज़ था। आप यकीन माने कि मैं दो दिन तक खाना नहीं खाया, क्योंकि मेरे लिए वो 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 बहुत ज़्यादा शॉकिंग था कि मैं हमेशा कोशिश करता था कि मैं डायबिटिक ना हूँ लिवर के उस होते हुए।
ओहो। और मैं एक बात आपको बोलता हूँ, Fatty Liver जो है ना वो diabetes आने के पहले की स्टेज है। Fatty Liver, शरीर में मोटापा आना, ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल बढ़ना, ये सारे उसके पहले के हैं।
यस।
करीब मैं 20 इलनेसेस गिनवाता हूँ लोगों को जो कार्बोहाइड्रेट रिच डाइट से होती हैं। एनीवे, फिर जब Diabetes आपका डायग्नोज हुआ तो उसके बाद फिर कैसे?
यस। आ, तो फिर क्या हुआ कि मैं जब मतलब लिटरली एक शॉकिंग था मेरे लिए कि मैं अब अब ये सोचा, सबसे सुनते रहते थे कि भाई डायबिटिक हो गया आदमी तो फिर बस अब लाइफ तो बस ऐसे ही चलती रहेगी, अब बस गुजारा चलाना है जैसे है।
हम्म।
तो बड़ा मायूस सा था। तो मैं फेसबुक देख रहा था और मैंने आपका एक इंटरव्यू देखा। आप शायद एक एक बुजुर्ग थे, शायद सेवेंटी फाइव या एटी इयर्स के, शायद मुझे लगता है हरियाणा के थे वो।
हम्म, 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 हम्म।
कहीं उनका शायद वो शायद बाहर थे अपने बच्चों के साथ, वहां वापस वो लौटे थे हरियाणा में और उन्होंने रिवर्सल किया था।
हाँ हाँ हाँ, बराबर बराबर।
तो मैं वो इंटरव्यू करीब मुझे लगता है मैं दस बार उनको देखा और फिर सोचा कि शायद ऐसा हो सकता है कि अगर ये कर सकते हैं तो कि मैं ट्राई क्यों ना करूं।
हम्म हम्म
तो अ, उसके बाद फिर मैं आपके यूट्यूब पे मैं थोड़ा देखा और मैंने वीडियोस काफी दिन, मुझे लगता है दो दिन में वो वीडियोस देखता रहा कि क्या ये चीज है, पॉसिबल है, और लोगों से जिनसे आपने बात की है उनके रिव्यूज देखे।
हम्म हम्म
और फिर सडनली उन नंबर लेके मैंने फोन किया और लक्ष्मी चौरसिया जी मैम है शायद, उनसे पहली बात हुई थी मेरी।
हम्म हम्म, हम्म,
तो अ, उनसे बात हुई तो फिर मैंने स- मतलब टाइम नहीं लगाया ज्वाइन करने में, शायद सेकंड डे मैंने या थर्ड डे मैंने कोर्स ज्वाइन किया।
बराबर।
और मुझे चार्ट मिला, डाइट चार्ट मिला, पहले डाइटिशियन का चार्ट मिला फिफ्टीन डेज का। तो मैंने शुरू किया और सेकंड डे से ही मैंने मैंने कुछ ज्यादा इधर उधर सोचा कि भाई मेरे को करना है, कि मेरे को वापस जाना है उसमें नॉर्मल में, मेरे को रहना नहीं है डायबिटिक, ये बस ठान लिया था कि भाई मुझे रहना पड़ेगा।
हम्म हम्म। तो उस समय उस समय आपकी शुगर लेवल क्या आई थी जब भी आपकी diabetes डायग्नोज हुई?
उस वक्त इनिशियली मेरा शुगर लेवल जब मैं टेस्ट किया था 147 था मेरा फास्टिंग में, और 200 204 204 के आसपास मेरा वो था।
ओके। H B A one C?
H B A one C मेरा 6.6 आया था।
और वजन कितना था उस समय?
सिक्स वजन था उस वक्त मेरा 83 के आसपास, मेरा वजन 83 केजी मेरा वजन था उस टाइम।
तो आपकी शुगर कितने समय में फिर नॉर्मल आने लगी थी डाइटरी प्रोटोकॉल से?
डाइटरी के जस्ट मुझे लगता है एक एक हफ्ता तो मैंने चेक नहीं किया, बट एक हफ्ता मैंने कंटिन्यू डाइट फॉलो किया और एक हफ्ते के बाद ही मैंने शुगर लेवल अपना मॉनिटर करना शुरू किया, तो एकदम मेरा वो बिल्कुल नॉर्मल आ रहा था शुगर भी।
मैं मैं लोगों को यही बोलता हूँ, डाइटरी प्रोटोकॉल इतना सटीक रहता है कि दवाइयों से अच्छा कई बार काम करता है।
और
लोग जो दवाइयों पे डिपेंडेंसी रखते हैं ना, तो दवाइयों के जैसा या उससे बेहतर काम करता है। कई बार लोग सोचते हैं कि महीना दो महीना लगेगा शुगर कंट्रोल आने, मेरा अक्सर उनसे कहना होता है विद इन अ डे शुगर आपकी ड्रॉप होती है।
हाँ बिल्कुल, मैं मतलब डॉक्टर ने मेरे को दवाइयाँ लिख भी दी थी शुगर की, उन्होंने कहा कि भाई आपको लेनी ही पड़ेंगी, बट मेरा ये था कि मेरे को दवाई नहीं खानी है।
हम्म
अगर जब आपकी वीडियो देखी मुझे लगा कि अगर खाने से मैं कर सकता हूँ तो मैं खाने पे कंट्रोल करके देख लेता हूँ पहले।
सही बात। बराबर। तो अब ये GTT टेस्ट आपने कब पास किया और क्या नतीजे रहे उसके रीडिंग्स?
और उसके बाद मैं कंटिन्यू, मैं फरवरी मार्च, अब मानिए कि फर्स्ट मार्च से मैंने डाइटरी प्रोटोकॉल शुरू किया था। और उसके बाद मैं अ, शायद दो महीने बाद अ, मैंने अ, अ, पहला दोबारा H B A one C किया तो मेरा फाइव पॉइंट सेवन आया था।
हम्म बराबर।
मेरा आपसे बात भी हुआ था और आपने कहा था कि आप एक डेढ़ महीना और करिए और उसके बाद आप दोबारा जाइए उसके लिए, GTT के लिए।
GTT
तो अ, तो मैं वो फॉलो करता रहा अ, उसके लिए। और फिर अभी रिसेंटली मैंने इक्कीस जो अ, जुलाई को GTT किया और मेरा फास्टिंग में मेरा अ, था सेवेंटी नाइन।
बराबर। तो उसमें क्या रीडिंग्स रहे?
उसके बाद मैंने वहाँ जब वो ग्लूकोज पीने के बाद वन आवर के बाद किया तो वन फिफ्टी टू आ गया था।
हम्म।
और फिर दो घंटे के बाद मेरा वापस एटी सेवन एटी नाइन के आसपास।
और कितना आपने ग्लूकोज पिया?
सेवेंटी फाइव ग्राम जो एक पैकेट पूरा मिलता है वो पूरा पैकेट।
अच्छा, अब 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 आपका H B A one C कितना आता है इस समय?
अभी प्रेजेंटली मेरा H B one C five point three है और मेरा वेट भी फाइव सेवेंटी टू के पास आ गया है। और बेस्ट पार्ट ये रहा कि अ, मैं पिछले कई सालों से Fatty Liver की वजह से जो बहुत जो मेजर इशू था मेरा, वो सारी अभी मैं रिसेंटली टेस्ट करवाया, मेरा एल एफ टी मैंने करवाया, मैंने किया करवाया के एफ टी एल एफ टी और लिपिड प्रोफाइल करवाया तो एकदम नॉर्मल है सारे टेस्ट।
सेवेंटी टू की। देखो, हाँ हाँ, सब परफेक्ट आएगा।
और हाँ।
देखो, एक बात बोलता हूँ, क्या होता है जब आप ज्यादा कार्बोहाइड्रेट डाइट में खाते हो तो आपका लिवर उससे फैट बनाता है और Fatty Liver हो जाता है, और फिर वो फैट को डालता है खून की नली में तो ट्राइग्लिसराइड बढ़ता है। और जितने भी कार्डियक डॉक्टर्स हैं, जितने भी हार्ट बीपी वाले डॉक्टर हैं, वो मरीज को कार्बोहाइड्रेट बिंदास खाने को देते हैं और उनका फैट रोकते हैं कि उससे अटैक ना आ जाए।
यस।
जबकि फैट का उसमें कोई लेना देना ही नहीं है, इसमें मेन लेना देना है आपके कार्बोहाइड्रेट का।
यस।
तो जैसे ही आप कार्बोहाइड्रेट कम करेंगे ना, आपका लिपिड प्रोफाइल ओके हो जाएगा, आपका लिवर ओके हो जाएगा, किडनी के इश्यूज आपके रिजॉल्व होने लगेंगे, बीपी आपका वजन घटने से नॉर्मल आने लगेगा। तो अब आप देखेंगे ना आपके सारे पैरामीटर परफेक्ट हो जाएंगे अपने आप, वो भी बिना किसी दवाई के। ओके,
यस सर, हाँ मैं मतलब पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं कई सालों से डॉक्टर के पास जाता था, उनका एक होता था कि आप वेट कम करो, बट वेट कम कैसे करें वो कोई बता नहीं पा रहा था।
कैसे करें?
और मैं कई सालों से ट्राई भी कर रहा था बट वेट कम नहीं हो रहा था मेरे।
देखो, सिंपल सिंपल तरीका है। बॉडी में एनर्जी के दो सोर्स हैं, एक है शुगर, दूसरा है फैट। जैसे घर के अंदर कुकिंग के दो सोर्स हैं, एक है गैस और दूसरा है केरोसिन।
Yes sir. के अंदर कुकिंग के दो।
जब तक गैस खत्म नहीं होगी केरोसिन यूज नहीं होगा। वैसे ही बॉडी जब तक शुगर खत्म नहीं होगी फैट इस्तेमाल नहीं करेगी। तो हमने डाइट में क्या किया, शुगर घटा दी, कार्बोहाइड्रेट घटा दिया, फीका मीठा। तो जैसे ही कार्बोहाइड्रेट घटा, बॉडी ने क्या किया, फैट बर्निंग चालू कर दिया। तो सबसे पहले बॉडी का शुगर जाएगा तो Blood Sugar normal आएगा, फिर लिवर का शुगर जाएगा, फिर उसके बाद में खून का ट्राइग्लिसराइड यूज होगा, फैट।
जी।
फिर लिवर का फैट यूज होगा तो Fatty Liver जाएगा, फिर बॉडी का फैट यूज होगा। तो ये पांच एनर्जी के सोर्स हैं शरीर में, ये one by one one by one खत्म होने चालू होते हैं, तो आपका ओबेसिटी जाता है, Fatty Liver जाता है, ट्राइग्लिसराइड नॉर्मल हो जाता है। शुरुआत होती है ट्राइग्लिसराइड से, फिर Fatty Liver और बॉडी का फैट, ये दोनों पैरेलल जाएंगे। अब आप एक पांच सात किलो और वजन घटा लो तो आपका Fatty Liver पूरी तरह एबॉलिश हो जाएगा। पॉसिबल है अभी ग्रेड वन आए तो आने वाले दो से तीन महीने में अभी डाइट को फॉलो करते रहो, सेम डाइट, वजन और घटने दो, पैंसठ सड़सठ तक आने दो, फिर आप बेफिक्र होकर के रिलैक्सेशन ले सकते हैं इसके अंदर। डाइटिशियन उसके लिए भी गाइड करेंगे, हम भी गाइड करेंगे। कभी आपको कुछ अड़चन आए आप कभी भी कांटेक्ट कर सकते हैं।
यस।
अब लोगों के लिए आपका क्या मैसेज है, वो मैसेज
लोगों के लिए मैसेज मुझे लगता है यही रहेगा कि अगर आप डायबिटिक हैं या हो या प्री डायबिटिक या हो ऐसा कुछ है, तो आप सबसे बड़ी एक चीज है मुझे लगता है खाने को जिस आदमी ने समझ लिया कि अपना खाना वो खा क्या रहा है, उस चीज को अगर वो समझ गया तो मुझे लगता है सारी बीमारियां और सारी चीजें कहीं ना।
बराबर। देखो, मैं एक एग्जांपल देने लगा हूं आजकल कि अगर आपने मूंगफली खाया और उससे एलर्जी हो गया, बॉडी पे रैशेज आ गए, तो डॉक्टर बोलते हैं एलर्जी का एक गोली खा लो।
यस।
अब कल से आप मूंगफली वापस नहीं खाओगे क्योंकि आपको मालूम है इसका आपको एलर्जी है, आप अवॉइड करोगे, नहीं तो आपको फिर गोली खानी पड़ेगी।
यस।
पर diabetes का मरीज इतनी नासमझी में जाता है कि जिस खाने से उसकी शुगर बढ़ रही है, बजाय खाने को एक्सप्लोर करे कि भाई मेरे इस खाने से शुगर क्यों बढ़ रही है, वो एक्सप्लोर करने के बजाय तीन बार दिन के अंदर खाना खाता है, शुगर बढ़ती है और फिर दो गोली खा लेता है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल सर।
तो ये ऐसा हो गया, मूंगफली का एलर्जी है, मैंने गु-, मूंगफली खाई दिन में तीन बार और दो गोली खा ली। तो जब वहां आप अपना लॉजिक यूज कर पाते हो तो यहां क्यों नहीं करते?
यस सर।
और सबसे बड़ा धोखा है आपके भोजन का स्टार्च। चावल में अस्सी टका, रोटी के अंदर साठ टका, ये लोगों के दिमाग में नहीं बैठता।
Yes sir.
इसलिए मैं लोगों को बोलता हूं diabetes हॉलीडे प्रोग्राम ज्वाइन करो, तो उसमें आपको सब सिखाया जाता है, जिससे पूरे घर की फैमिली की ट्रेनिंग हो जाती है, फैमिली के लोग आगे बीमार नहीं पड़ते। अब आपके जो नेक्स्ट जनरेशन आएगी वो ये नहीं बोल सकती कि पप्पा को diabetes था तो मेरे को हो गया, वो पहले से ही कॉशियस रहेंगे, ठीक है ना।
यस।
तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका जुड़ने के लिए और आपको बहुत बहुत बधाई।
बिल्कुल सर। बहुत बहुत thank you sir, thank you आपका।
आपकी,
सबसे पहले तो आपका thank you कि मुझे लगता है अ, पाँच महीने पहले वो एक मेंटली जो स्ट्रेस था वो विद इन फाइव मंथ्स आज मैं बहुत रिलैक्स हूँ।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। हम्म,
और अ, सभी लोगों से भी यही कहूँगा कि जो भी डायबिटिक हैं तो एक बार अ, ये कर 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 लीजिए, ज्वाइन कर, आप प्रोग्राम ज्वाइन कर लीजिए।
हम्म। सही बात,
और डेफिनेटली आप आप लोगों को बहुत इससे फर्क मिलेगा और डेफिनेटली आप अपने शुगर्स को कंट्रोल कर पाएंगे। और सबसे बड़ी यही फिर से ये कहूंगा कि आपने खाने को समझिए। जिस दिन आप खाना समझ गए आप डायबिटिक से दूर होते जाएंगे और diabetes आपसे दूर भागेगा, खुद ही भागेगा दूर, जब वो उसको समझ आएगी कि मुझे कुछ नहीं मिलने वाला।
सही, सही,
ऐसी चीज जो मुझे बड़ा बढ़ावा देगी, तो वो डेफिनेटली आपसे दूर जाएगा।
वेरी
और जा अगर मैं कर पाया विद इन फाइव मिनट्स में रिवर्स कर पाया हूँ, तो मुझे उम्मीद है कि सब लोग करेंगे। बस थोड़ी सी मेहनत हो, इनिशियली शायद थोड़ा लगता है कि खाने में इधर उधर हो गया, बट धीरे धीरे आपको वो सब चीजें अच्छी लगने लगती हैं। और आप अ, और मुझे लगता है कि diabetes से reversal के बाद अ, जो खुशी हो रही है और जो अ, है, और खासकर फैमिली को भी, मैं तो अपनी फैमिली को बहुत थैंक यू करना चाहूंगा कि उन्होंने सबसे पहले तो आपका और उसके बाद फैमिली ने, क्योंकि मुझे तो खाना ही था, बट अल्टीमेटली उन्होंने जो साथ दिया है वो अ, बहुत सराहनीय है, उन्होंने बहुत मेहनत की है।
उनका मेन कंट्रीब्यूशन। सही,
तो थैंक यू सबका, और सर आपका भी बहुत बहुत thank you, thank you very much.
वेरी ट्रू। समय निकालने के लिए आपका भी धन्यवाद। आपको, आपके परिवार को बहुत बहुत बधाई। Thank you very much. नमस्कार।
Thank you sir, thank you sir, thank you very much.